तो यहाँ दोस्तों मैंने अपने फ़ोनपे अकाउंट को ओपन कर लिया है। मैं फ़ोनपे में और पेटीएम में आपको दिखाऊंगा कि आप UTR Number का कैसे पता लगा सकते हैं और कहाँ आपको देखने को मिलता है। अगर आप कोई ऑनलाइन पेमेंट करते हैं, जैसे कि अगर आपने किसी गेमिंग ऐप में पैसा डिपॉजिट करा है और पैसा आपका फंस गया है, पैसा नहीं ऐड हुआ है, तो ऐसे में UTR Number की ज़रूरत पड़ती है, वो एंटर करने के बाद सबमिट करना होता है और पैसा दोस्तों हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इस तरह के सारे मार्केट में ऐसे प्लेटफॉर्म भी है जहाँ पर UTR Number एंटर करने के बाद ही सबमिट करना होता है, उसके बाद ही पैसा डिपॉजिट दोस्तों यहाँ पर होता है। जैसे कि अभी के टाइम में बहुत सारी इन्वेस्टमेंट वाली इस तरह की ऐप मार्केट में आ चुकी है। बहुत सारे यूज़र इसी वजह से ये नाम यहाँ पर सर्च कर रहे हैं कि UTR Number क्या होता है और कहाँ देखने को मिलता है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। जब पेमेंट दोस्तों आप ऐसा कर देते हैं तो वो पेमेंट आपका हिस्ट्री में आता है। एग्जाम्पल के लिए मैंने ये पेमेंट यहाँ पर करा तीन घंटे पहले, अब मुझे इसका UTR Number चाहिए, तो इसका UTR Number दोस्तों हमें यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। ये रहा, यहाँ देख पाएंगे नीचे सबसे कोने में आपके सामने आता है, ये रहा UTR Number और यही UTR Number होता है। इसे आप यहाँ क्लिक करने के बाद कॉपी करते हैं इस तरह से, यहाँ से करते हैं बैक। अगर आपको किसी और ट्रांजेक्शन का यहाँ पर UTR Number निकालना है तो वो भी सेम ऐसे निकालेंगे। जैसे कि अगर हमें इसका निकालना है तो उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये लिखा हुआ है UTR Number, तो यहाँ क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद कॉपी कर लेंगे। इस तरह से आप फ़ोन पे से दोस्तों अपना UTR Number निकालते हैं और यही UTR Number दोस्तों होता है जो आपको यहाँ देखने को मिलता है। चलिए बात करते हैं दोस्तों, अब अगर हमें देखना हो अपने पेटीएम का UTR Number, जैसे कि पेटीएम से अगर हमने किसी को पैसा पे किया है और अब हमें उसका UTR Number देखना हो तो कैसे देखेंगे, अब मैं आपको इसके बारे में जानकारी देता हूँ। उसके लिए क्लिक करेंगे बैलेंस एंड हिस्ट्री पे। यहाँ क्लिक करने के बाद दोस्तों जो भी आपने पेमेंट किया है अभी तक वो सब यहाँ पर आप देख पाएंगे अपना, और जिसका भी आपको दोस्तों UTR Number देखना है तो बस उस पर आप क्लिक करेंगे इस तरह से। क्लिक करने के बाद आपको आ जाना है दोस्तों स्क्रॉल कर नीचे और यहाँ आपको देखने को मिलेगा यूपीआई रेफरेंस नंबर, और यही दोस्तों आपका UTR Number होता है। करना क्या है, इसे यहाँ से कॉपी कर लेंगे इस तरह से और कॉपी हो जाएगा। जहाँ पर भी आपको सबमिट करना है अब आप कर पाएंगे। फ़ोन पे में लिखा हुआ आता है यूटीआर और पेटीएम में लिखा हुआ आता है दोस्तों यूपीआई आरईएफ नंबर, ये लिखा हुआ आता है पेटीएम में। इस बात का ध्यान दोस्तों आप रखें। चलिए मैं आपको और भी दिखाता हूँ। जैसे कि अगर हमें निकालना है इसका UTR Number तो इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये आ गया आपका UTR Number, यहाँ से आप कॉपी कर सकते हैं और सबमिट कर देंगे जहाँ भी आपको सबमिट करना है। इस तरह से दोस्तों आप UTR Number निकालते हैं और यही UTR Number होता है। पेटीएम और फ़ोनपे से कैसे निकालते हैं दोनों का प्रोसेस दोस्तों मैंने आपको बता दिया है। तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए मिलते हैं फिर आपसे फिर से एक ऐसी नई वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।